नमस्कार, स्टेट न्यूज बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ नीलकमल सिहाग। पहले रुक करते हैं हेडलाइंस की ओर। नगरोटा एनकाउंटर में मारे गए आतंकवादियों को मिली थी कमांडो ट्रेनिंग। 30 किलोमीटर पैदल चलकर भारत में हुए थे दाखिल। प्रयागराज में शुरू हुई आरएसएस की अहम बैठक, संघ प्रमुख मोहन भागवत मौजूद, सीएम योगी भी होंगे शामिल। चूरू की एक गौशाला में अचानक 80 गायों की मौत से मचा हड़कंप, जांच शुरू। और अब खबरें विस्तार से। जम्मू के नगरोटा में गुरुवार को हुए एनकाउंटर में मारे गए जैश ए मोहम्मद के चारों पाकिस्तानी आतंकी के बारे में नई जानकारी हाथ लगी है। इस पूरी साजिश को अंजाम देने में साल 2016 में पठानकोट में हुए हवाई हमले के मुख्य आरोपी जैश ए मोहम्मद के ऑपरेशनल कमांडर कासिम जान का भी हाथ था। दक्षिण कश्मीर में कासिम के कई लड़ाके मौजूद हैं जो उसके एक इशारे पर कोई भी वारदात को अंजाम देने के लिए तैयार रहते हैं। आपको बता दें कि कासिम भारत में जैश आतंकवादियों के मुख्य लॉन्च कमांडरों में से एक है और उसके आतंकी मुफ्ती रऊफ असगर से सीधे संबंध है। अफगानिस्तान से अमेरिकी सेना को हटाने और तालिबान से पुनरुत्थान के बाद से जैश ए मोहम्मद के आतंकी तेजी से जम्मू कश्मीर में एक्टिव हो रहे हैं। आरएसएस के अखिल भारतीय कार्यकारी मंडल पूर्वी क्षेत्र में रविवार को दो दिवसीय बैठक सरसंघचालक मोहन भागवत और सर कार्यवाहक भैया जी जोशी की अगुवाई में प्रयागराज में शुरू हो चुकी है। गौहनिया स्थित कॉलेज में हो रही बैठक में आठ सत्रों में विभिन्न विषयों पर चर्चा होगी। बताया जा रहा है कि आज पांच सत्रों में बैठक में कई विषयों पर मंथन होगा। बैठक में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी शामिल होंगे, जहां सर संघ चालक मोहन भागवत और सह सर कार्यवाह जोशी सीएम योगी अलग मुलाकात करेंगे। बैठक में राम मंदिर की दिव्यता व भव्यता को लेकर जन जागरण, लव जिहाद को लेकर चिंता, पर्यावरण संरक्षण, आत्मनिर्भर भारत के लिए ग्राम्य विकास, गो संरक्षण, धर्मांतरण पर अंकुश, धर्म जागरण, स्वदेशी और कुटुंब प्रबोधन पर मंथन होगा। उधर संघ के काशी, गोरक्ष, अवध व कानपुर प्रांत के पदाधिकारी बैठक में शामिल होंगे।
राजस्थान के चूरू जिले में एक बड़ी खबर सामने आई है, जहां एक गौशाला में अचानक 80 गायों की मौत हो गई है। इस घटना से आसपास के इलाके में सनसनी फैल गई है। वहीं सूचना के बाद मौके पर आला अधिकारी पहुंच गए हैं, मामले की जांच शुरू कर दी गई है। वहीं सरदार शहर के तहसीलदार कुतेंद्र कंवर ने कहा कि मामले की जांच शुरू कर दी गई है। आखिर इतनी सारी गायों की मौत विषाक्त चारा खाने से या बीमारी से हुई है, इसके बारे में पता लगाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि जांच रिपोर्ट आने के बाद मौत के कारण स्पष्ट हो जाएंगे। जानकारी के मुताबिक यह घटना सरदार शहर के बेलियोबास रामपुरा की श्रीराम गौशाला की है। अधिकारियों के अनुसार शुक्रवार शाम के बाद से ही इस गौशाला में 80 गायों की मौत हो चुकी है, जबकि कुछ अन्य भी बीमार हैं। पशुपालन एवं चिकित्सा विभाग की टीमें मौके पर मौजूद हैं। विभाग के संयुक्त निदेशक डॉक्टर जगदीश बड़बड़ ने बताया कि गौशाला में शुक्रवार शाम को गायें अचानक बीमार होने लगी। रात में 80 गायों ने दम तोड़ दिया। कुछ और गायें भी बीमार हैं, हालांकि उनमें से ज्यादातर की हालत ठीक है। उन्होंने बताया कि संभवतः कुछ विषाक्त चीज खाने के कारण ऐसा हुआ। चारे के नमूने लेकर उसे जांच के लिए भेजा गया है। और अब खबर श्री गंगानगर जिले के सूरतगढ़ क्षेत्र से। ग्राम पंचायत संघर, भगवान सर, मानक सर तथा आसपास के खेतों में अब ट्रैक्टरों की आवाज आने लगी है। अल सुबह ही किसान ट्रैक्टर तथा बिजाई मशीन लेकर खेतों में निकल पड़ते हैं। किसानों तथा कृषि अधिकारियों के अनुसार अब खेतों से नरमे कपास काटकर खलियान खाली हो चुके हैं। 15 नवंबर के बाद मौसम अनुकूल होने से गेहूं, सरसों की बिजाई का कार्य इन दिनों परवान पर है। इस समय ठंड भी पड़नी शुरू हो गई है। इन दिनों बिजाई किए गए गेहूं तथा सरसों जल्दी अंकुरित होता है। हालांकि कुछ किसान पहले ही बिजाई कर चुके हैं। उन खेतों में गेहूं की कोर फूटनी शुरू हो गई है। इसे अगेती बिजाई कहते हैं। फिलहाल किसानों का पूरा ध्यान अब बिजाई पर केंद्रित है। किसानों के मुताबिक नवंबर महीना पूरा बिजाई का महीना होता है। जिन्होंने अगेती गेहूं की बिजाई की है उनको छह बड़ी पानी लगाना पड़ेगा, जबकि नवंबर में बीजी किए गए गेहूं को केवल पांच बारी पानी की आवश्यकता होगी। और अब खबर बीकानेर जिले से। श्री डूंगरगढ़ पंचायत समिति के वार्ड संख्या एक से सीपीएम प्रत्याशी विमला देवी के समर्थन में जिले के कई सामाजिक संगठन सामने आए हैं। रेलवे वेलफेयर कमेटी और पीबीएम हेल्प कमेटी सहित अन्य कई सामाजिक संगठनों ने सीपीएम उम्मीदवार को मत व समर्थन देने की अपील की है।
रेलवे वेलफेयर कमेटी के संयोजक राजेंद्र सिंह शेखावत, बजरंग लाल चौधरी, मुकेश मीना ने बताया कि सीपीएम उम्मीदवार विमला देवी और उनके पति राजेश भादु पिछले कई वर्षों से समाज सेवा से जुड़े हुए हैं। विमला देवी और राजेश भादु बिना किसी भेदभाव के हर समय जरूरतमंदों की सेवा करते रहे हैं। अभी हाल ही में देश भर में कोविड 19 महामारी के चलते लगे लॉकडाउन में इन्होंने दिल खोलकर मानव सेवा की है और अभी भी मास्क पहने, सैनिटाइजर उपयोग में लेने, सरकार की ओर से जारी गाइडलाइन की पालना करने के लिए लोगों को जागरूक कर रहे हैं। कमेटी के आनंद वाल्मीकि, राजकुमार अग्रवाल व मनीष शर्मा ने बताया कि लॉकडाउन के दौरान सीपीएम प्रत्याशी विमला देवी और उनके पति राजेश भादु ने हजारों लोगों को मास्क, भोजन पैकेट वितरण में अनुकरणीय सहयोग देकर मानव धर्म को निभाया है। ऐसे में सेरुना, नारसीसर, जोधासर व झझेऊ के सभी निवासियों से हाथ जोड़कर निवेदन है कि वे सीपीएम प्रत्याशी विमला देवी को अपना मत व समर्थन देकर विजयी बनावें। पीबीएम हेल्प कमेटी के संयोजक बजरंग छींपा एडवोकेट और अध्यक्ष सुरेंद्र सिंह राजपुरोहित ने कहा कि जो मानव सेवा के लिए तत्पर है, ऐसे प्रत्याशी से उम्मीद की जा सकती है कि वे क्षेत्र के विकास के लिए निस्वार्थ भाव से काम करेंगे और प्रत्येक क्षेत्रवासी की समस्या का समाधान करने की पूरी कोशिश करेंगे। वहीं सामाजिक संगठनों से जुड़े भंवर सिंह जोधासर, आनंद सिंह राजवी व महेंद्र सिंह झझेऊ ने भी क्षेत्र के विकास के लिए सीपीएम प्रत्याशी विमला देवी को विजयी बनाने के लिए वार्ड संख्या एक के सभी निवासियों से आह्वान किया है। और वहीं श्री गंगानगर में चार दिवसीय छठ महोत्सव आज उदय होते सूर्य को अर्घ्य देने के साथ ही समाप्त हो गया। आज शनिवार को अल सुबह ही व्रतधारी घाटों पर पहुंचे तथा ठंडे जल में खड़े होकर सूर्य उदय का इंतजार किया। इससे पहले पूर्वांचल वासियों ने नियमानुसार छठ माता की पूजा अर्चना की तथा जैसे ही सूर्य की लालिमा नजर आई और भास्कर देव नजर आए तो लोगों की खुशी का ठिकाना नहीं रहा और सूर्य को अर्घ्य देने की होड़ सी लग गई। अस्थायी बनाए गए घाट पर रंग बिरंगी विद्युत लड़ियां से सजाया गया था। सूर्य को अर्घ्य देने के बाद मिष्ठान फल आदि खाकर व्रतियों ने व्रत खोला और इसके साथ ही व्रत का परायण हो गया।
और अब खबर नागौर जिले से। कुचामन पंचायत समिति के वार्ड तीन के भाजपा के उम्मीदवार रामनिवास बावरी व जिला परिषद वार्ड 28 के भाजपा उम्मीदवार बाबूलाल कुमावत के समर्थन में नावा विधानसभा के पूर्व विधायक विजय सिंह चौधरी ने जीलिया में चुनावी सभा को संबोधित किया। इस दौरान पूर्व विधायक विजय सिंह चौधरी ने चुनावी सभा को संबोधित करते हुए कहा कि कांग्रेस ने जनता के साथ धोखा किया है, क्योंकि कांग्रेस ने किसानों को चुनावों में 10 दिन में कर्ज माफी जैसी घोषणा करके गुमराह किया है, लेकिन भाजपा सबका साथ सबका विकास की मुहिम से आगे बढ़ती है। अब जनता कांग्रेस के झूठे शासन कभी बर्दाश्त नहीं करेगी। इस दौरान खारिया सरपंच देवीलाल दादरवाल, चांदपुरा सरपंच परसाराम राठी, गोपाल लाल, गणेश घोटिया, भंवरलाल राठी, पूसाराम टेलर सहित कई मौजूद थे। इसके बाद चौधरी ने राजपुरा, परेवड़ी सहित विभिन्न ग्राम पंचायत में चुनावी दौरा किया। शिक्षा नगरी में बढ़ रहे कोरोना संक्रमण को देखते हुए नागौर जिला।